हेलो दोस्तों, exam preparation में मैं प्रियंका आप सभी का स्वागत करती हूँ। UPPCS 2024 प्री एग्ज़ाम के लिए हम लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की सीरीज़ सॉल्व कर रहे हैं। Subject wise ही क्वेश्चन सीरीज़ मैंने स्टार्ट की थी, जिसमें हिस्ट्री के काफ़ी क्वेश्चन हम लोग हल कर चुके हैं। एंशिएंट हिस्ट्री मैं वहाँ पर कवर कर रही हूँ। इसके साथ साथ आज मैं GEOGRAPHY के क्वेश्चन भी स्टार्ट कर रही हूँ। तो जो भी बच्चे न्यू हैं इस चैनल पर बता दूँ, अगर आप UPPCS exam 2024 के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो डेली रात को नौ बजे क्लास आती है, जिसमें हम लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं। इसके साथ साथ दोपहर एक बजे जीएस की क्लास आती है, डे वाइज सीरीज़, उसको भी फॉलो करते रहिए। चैनल पर playlist बनी हुई है, आप विजिट करेंगे आपको आसानी से मिल जाएगी। अगर कोई प्रॉब्लम है आप कमेंट करके पूछिएगा, मैं ज़रूर आप लोग की हेल्प करूँगी। तो चलिए आज के क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी एक नदी भारतीय गंगा बेसिन का हिस्सा नहीं है? ए है पुनपुन नदी, बी है अजय नदी, सी है जलांगी नदी और डी है जोंक नदी। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, जोंक नदी गंगा नदी तंत्र का हिस्सा नहीं है। देखिए क्वेश्चन आपसे ऐसे ही पूछे जाएंगे कि नदी बेसिन दे दी जाएगी और पूछ लिया जाएगा कौन सी नदी इसका हिस्सा नहीं है या फिर कौन सी नदी इसका हिस्सा है, तो सहायक नदियां आपको पता होना चाहिए। यहाँ पर जो ये जोंक नदी है ये महानदी की सहायक नदी है, तो ये किस नदी बेसिन का हिस्सा हो जाएगी? महानदी बेसिन का। इसके अलावा ये तीनों नदियाँ गंगा नदी बेसिन का पार्ट हो जाएंगी। ऑप्शन डी राइट है। सेकेंड क्वेश्चन है, भारतवर्ष में खारे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? ए है चिल्का, बी है सांभर, सी है लोनार और डी है वुलर। तो याद कर लीजिए इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सांभर खारे पानी की सबसे बड़ी भारत की झील है। इसके अलावा आपसे अगर भारत की सबसे बड़ी लगून लेक पूछ ली जाए तो कौन सी हो जाएगी? चिल्का। वुलर लेक इंडिया की सबसे बड़ी फ्रेश वाटर लेक है, अर्थात ताज़े पानी की झील है। तो अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सही सुमेलित नहीं है? पूछा गया नहीं है। ये स्थानीय पवनें दी गई हैं और इनका स्थान दिया गया है। सबसे पहली है लेवेश, ये स्पेन में चलती है। सेकंड है ब्रिकफील्डर, ऑस्ट्रेलिया में। थर्ड है ब्लैक रोलर, ये उत्तरी अमेरिका में, और शामल दी गई है ऑस्ट्रिया में। आपको बताना है कौन सा इनकरेक्ट दिया गया है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, शामल अरब क्षेत्र में चलती है, ना कि ऑस्ट्रिया में। बाकी सारी सही दी गई हैं तो आपको इन्हें याद भी कर लेना है। शामल कहाँ पर? अरब में, ईरान, इराक, इन सभी मरुस्थलीय क्षेत्र में चलती है, तो शामल याद रखना अरब क्षेत्र में। बाकी सारी सही है, ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। फोर्थ क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? एक तरफ संस्थान दिए गए हैं, दूसरी तरफ उनकी लोकेशन है। पहला है अंतर्राष्ट्रीय सस्य वानिकी अनुसंधान केंद्र नैरोबी में है। ऑप्शन बी दिया गया भारतीय वन प्रबंधन संस्थान, ये भोपाल में है।
थर्ड दिया गया केंद्रीय सस्य वानिकी अनुसंधान संस्थान बांदा में और फोर्थ दिया गया टाटा ऊर्जा अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली में। इसमें पूछा गया कौन सा सही सुमेलित नहीं है और इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी, केंद्रीय सस्य वानिकी अनुसंधान संस्थान झांसी में है, ना कि बांदा में। ऑप्शन सी राइट होगा। फिफ्थ क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन अन्य तीनों की तुलना में ज़्यादा सूर्य की रोशनी परावर्तित करता है? ए है रेत का रेगिस्तान, बी है धान की खेती की भूमि, सी है ताज़ा बर्फ से ढकी भूमि और डी है प्रेरी भूमि जो कि समशीतोष्ण क्षेत्र में पाई जाती है। बताना है कौन सा उत्तर सही होगा और इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, ताज़ा बर्फ से जो ढकी भूमि है वो क्या करती है, सूर्य की रोशनी ज़्यादा से ज़्यादा परावर्तित कर देती है। ऑप्शन सी राइट होगा। सिक्स्थ क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा रामसर स्थल उत्तर प्रदेश में स्थित नहीं है? ए है सूर सरोवर, बी है समसपुर, सी है सरसई नावर झील और डी है सुरिनसर मानसर झील। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, सुरिनसर मानसर झील जम्मू कश्मीर में है, ना कि उत्तर प्रदेश में। तो आपको याद रखना ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, विश्व ओजोन दिवस मनाया जाता है, डेट पूछी गई है कब? ऑप्शन ए है पच्चीस दिसंबर को, ऑप्शन बी है इक्कीस अप्रैल को, ऑप्शन सी है सोलह सितंबर को और ऑप्शन डी है तीस जनवरी को। देखिए अब प्रश्न पूछने का तरीका थोड़ा और अपडेट हो गया है कि आपसे डायरेक्ट प्रश्न नहीं पूछे जाते, एक दो आ जाते हैं तो आ जाते हैं। अब प्रश्न पूछने का तरीका ये है, आपको तीन चार डेज एक साथ दे दिए जाएंगे और मैच करने को आ जाता है, तो आप एक एक करके तैयार करेंगे तो आप इजीली मैच कर पाएंगे। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, सोलह सितंबर को। अब आप लोग कमेंट करके बताएंगे इस बार की जो विश्व ओजोन दिवस मनाया गया थीम क्या थी। अगले प्रश्न में आपको कुछ खनिज अन्वेषण अभिकरण दिए गए हैं और उनका मुख्यालय दिया गया है। इन दोनों सूचियों को आपस में मैच करना है। खनिज अन्वेषण अभिकरण में आप देखेंगे तेल एवं प्राकृतिक गैस आयोग है, दूसरा खनिज अन्वेषण निगम लिमिटेड है, तीसरा राष्ट्रीय खनिज विकास निगम है और चौथा है राष्ट्रीय एल्यूमिनियम कंपनी लिमिटेड। इनका मुख्यालय देखिए कहाँ कहाँ पर दिया गया है, भुवनेश्वर है, हैदराबाद है, नागपुर है और नई दिल्ली है। तो जो ऑप्शन आपको दिए गए हैं इन्हीं के अनुसार इन्हें मैच करना है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए का होगा फोर, तेल एवं प्राकृतिक गैस आयोग है नई दिल्ली में, खनिज अन्वेषण निगम लिमिटेड है नागपुर में, राष्ट्रीय खनिज विकास निगम है हैदराबाद में और राष्ट्रीय एल्यूमिनियम कंपनी लिमिटेड है भुवनेश्वर में। इस प्रकार इसका सही उत्तर हो जाएगा four three two one, option C right है। नाइन्थ क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक कोको का प्रमुख उत्पादक देश नहीं है? ए है लातविया, बी है कैमरून, सी है घाना और डी है आइवरी कोस्ट। और इसका right answer option A Latvia नहीं है।
टेंथ क्वेश्चन है, इंडोनेशिया के द्वीप समूहों में पश्चिम से पूरब की दिशा और सही क्रम में निम्नलिखित में से कौन से ये द्वीप के क्रम सही दिए गए हैं? ऑप्शन ए है जावा, सुमात्रा, लोम्बोक और बाली। सेकंड है सुमात्रा, जावा, बाली और लोम्बोक। सी है सुमात्रा, जावा और लोम्बोक, बाली। और ऑप्शन डी है बाली, सुमात्रा, जावा और लोम्बोक। बताना है इनमें से कौन सा उत्तर सही होगा। देखिए इसमें राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। सबसे पहले सुमात्रा, फिर है जावा, उसके बाद बाली है और लास्ट में लोम्बोक है। तो पश्चिम से पूर्व पूछा है तो ये है पश्चिम दिशा और इससे इधर की ओर बढ़ना था तो ये पूर्व दिशा में हो जाएगा। इलेवेंथ क्वेश्चन में सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। एक तरफ जैवमंडल दिए गए हैं और दूसरी तरफ उनकी अवस्थिति है। जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र में आप देखेंगे सिमलीपाल, पंचमढ़ी, नंदा देवी और नोकरेक दिया गया है। अवस्थिति में उत्तराखंड, मेघालय, मध्य प्रदेश और उड़ीसा दिया गया है। देखिए यहाँ पर आप कोशिश किया कीजिए जो आपको एक बहुत अच्छे से आता है उसी से मैच करना स्टार्ट किया कीजिए। जैसे कि नंदा देवी सभी को पता होगा, मैं ये मान के चल रही हूँ। तो नंदा देवी का जो राइट आंसर हो जाएगा वो है उत्तराखंड। तो आप देखिए सी का वन कहाँ कहाँ का दिया गया है, दो में, ठीक है, बाकी के ऑप्शन आपके हट जाएंगे। अब इन दो ऑप्शन में आप देखेंगे अगला आपको कोई भी याद है, मैं मान के चलिए पंचमढ़ी अगर आपको याद है तो पंचमढ़ी है मध्य प्रदेश में, तो बी का हो जाएगा थर्ड। अब आप देखिए बी का थर्ड कहाँ दिया गया है, ये दिया गया है ऑप्शन बी में और आपका ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। अगर आपको दो भी याद है तो भी हो जाएगा। आगे के देख लेते हैं, सिमलीपाल है उड़ीसा में और नोकरेक है मेघालय में। तो आप फिर से देख लीजिए, सिमलीपाल उड़ीसा में हो गया, पंचमढ़ी मध्य प्रदेश में, नंदा देवी उत्तराखंड में है और नोकरेक मेघालय में है। ऑप्शन बी राइट हो जाएगा, four three one two. Okay, twelfth question है, नीचे दो कथन दिए गए हैं, एक अभिकथन है और दूसरा उसका कारण है और बताना है कौन सा उत्तर सही होगा। कथन दिया गया है तीस्ता नदी पहले गंगा की सहायक नदी थी, आजकल वह ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है। इसका कारण दिया गया क्योंकि नदी अपहरण हिमालय की नदियों का एक प्रमुख गुण है। बताना है इसका कौन सा उत्तर सही होगा। यहाँ पर आंसर ए राइट है, ए और आर दोनों सही दिए गए हैं और जो कारण है वो कथन की सही व्याख्या करता है, इसलिए ऑप्शन ए सही होगा। थर्टींथ क्वेश्चन है, निम्नलिखित शहरों में से किस एक में देश का प्रथम भारतीय कौशल संस्थान स्थापित किया गया? ए है अहमदाबाद, बी है मुंबई, सी है रोहतक और डी है कानपुर। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी कानपुर में। फोर्टीन्थ क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा अंटार्कटिका में भारत का स्थायी और उसके द्वारा परिचालित अनुसंधान स्टेशन है? ए है भारती और आर्य, बी है भारती और दक्षिण गंगोत्री, सी है भारती और मैत्री और ऑप्शन डी है दक्षिण गंगोत्री और मैत्री। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, भारती और मैत्री है, ऑप्शन सी राइट होगा।
फिफ्टींथ क्वेश्चन है, निम्न में से किस स्थान पर भारत में प्रथम नगर निगम स्थापित किया गया था? ए है कलकत्ता, बी है मद्रास, सी है बॉम्बे और डी है दिल्ली। और इसका राइट आंसर ऑप्शन बी मद्रास में। सिक्सटीन्थ क्वेश्चन है, सोकोत्रा द्वीप के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं? दोनों स्टेटमेंट ध्यान से देखिए। पहला स्टेटमेंट है, यह ओमान का एक द्वीप है जो अरब सागर में स्थित है। सेकेंड स्टेटमेंट है, इसे 2008 में यूनेस्को द्वारा विश्व प्राकृतिक स्थल के रूप में नामित किया गया था। बताना है कौन सा आंसर सही है। देखिए ये सही हो जाएगा ऑप्शन बी। यहाँ पर सेकंड स्टेटमेंट सही दिया गया है। इसे 2008 में यूनेस्को द्वारा विश्व प्राकृतिक विरासत स्थल के रूप में नामित किया गया था और इस पर ओमान का अधिकार नहीं है, इस पर यमन का अधिकार है, इसलिए स्टेटमेंट पहला इनकरेक्ट हो गया, ऑप्शन बी राइट होगा। सेवनटीन्थ क्वेश्चन है, स्टैच्यू ऑफ पीस भारत के किस राज्य में अवस्थित है? ए है मध्य प्रदेश, बी है राजस्थान, सी है गुजरात और डी है हिमाचल प्रदेश। और इसका right answer option B Rajasthan में। एटीन्थ क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश का निम्नलिखित में से कौन सा जिला क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा है? हमीरपुर, हरदोई, हाथरस और हापुड़। ये मैं आपको यूपी स्पेशल वाले क्वेश्चन सीरीज में भी करा चुकी हूँ। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, हापुड़ सबसे छोटा है। नाइनटीन्थ क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से भारत के पूर्वी तट पर स्थित सबसे बड़ी लगून झील कौन सी है? ए है पुलीकट, बी है चिल्का, सी है कोलेरू और डी है किलिवेली। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी चिल्का। ये पूर्वी तट पर भी स्थित और भारत की सबसे बड़ी लगून लेक भी है। कौन सी है? चिल्का। देखिए क्या होता है, जो भी तटीय क्षेत्र है भारत का वो थोड़ा कटा फटा है, तो अंदर की ओर देखेंगे आप जो कटा फटा है तो उस स्थान पे अंदर जो सागर का पानी है वो भर जाता है, जिसकी वजह से लगून लेक का फॉर्मेशन होता है। और चिल्का इसी प्रकार की एक झील है, लगून झील, जिसमें खारा पानी जो सागर का है वो अंदर भर जाता है तट के अंदर और झील का निर्माण होता है। बीसवां प्रश्न है, नोबी और कांतो मैदान निम्नलिखित में से किस देश में स्थित हैं? ऑप्शन ए है कोरिया, उत्तर कोरिया, ऑप्शन बी है दक्षिण कोरिया, ऑप्शन सी है जापान और ऑप्शन डी है चीन। और इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जापान में स्थित है नोबी और कांतो मैदान। कहाँ पर है? जापान में। ऑप्शन सी राइट होगा। अगले प्रश्न में सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। एक तरफ ज्वालामुखी पर्वत है, दूसरी तरफ इनसे संबंधित देश दिए गए हैं। और ऐसे प्रश्न आपको अक्सर करके एग्जाम में मिलेंगे, तो जितने भी ये क्वेश्चंस हैं इनको बहुत अच्छे से प्रिपेयर कर डालिए। ज्वालामुखी पर्वत में आप देखेंगे माउंट रेनियर दिया गया है, माउंट एटना दिया गया है, माउंट पेरिकुटीन है और माउंट एपो है। देश में इटली है, मैक्सिको है, फिलीपींस है और यूएसए है। चलिए इनको मैच करते हैं। तो इक्कीसवें प्रश्न में देखिए सबसे पहले तो यहाँ पर माउंट जो रेनियर दिया गया है इसमें ये हो जाएगा यूएसए में। तो माउंट रेनियर आप देखिए फोर ऑप्शन कहाँ कहाँ पर दिया गया है, तो तीन ऑप्शन में है, ए, बी और डी में। तो सी हम पहले ही हटा लेते हैं। फिर इसके बाद देखिए माउंट एटना कहाँ पर है, ये है इटली में।
माउंट एटना कहाँ हो गया? इटली में। अब आप देखेंगे यहाँ पर बाकी के ऑप्शन खुद ही कट गए और सही उत्तर क्या हो जाएगा? बी। तो आपको कोई एक दो भी ढंग से याद है ना तो आप इनको मैच कर सकते हो। फिर माउंट पेरिकुटिन कहाँ पर है? मैक्सिको में है और माउंट एपू है फिलीपींस में। तो जो कॉमनली याद होने चाहिए आपको वो याद रखिए और आसानी से आप इनको हल कर पाएंगे। ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। बाईसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? जलप्रपात दिए गए हैं और ये किस नदी पर है पूछा गया है। ए है हुंडरू जलप्रपात, ये सुवर्ण रेखा नदी पर है। बी है चचाई प्रपात, ये है बीहड़ नदी पर। सी है धुआंधार जलप्रपात, ये नर्मदा नदी पर है। और डी है बूढ़ा घाट प्रपात, ये कांची नदी पर दिया गया है। और इसमें से कौन सा सही सुमेलित नहीं है ये पूछा गया, ऑप्शन डी राइट होगा। बूढ़ा घाट जलप्रपात जो है ये बूढ़ी नदी पर है, इसे लोध जलप्रपात के नाम से भी जानते हैं, झारखंड में स्थित है। ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन है, निम्नलिखित जो कथन दिए गए हैं, दो कथन है इसमें, एक अभिकथन है, दूसरा कारण है। उत्तर बताना है कौन सा सही होगा। कथन दिया गया पारिस्थितिकी तंत्र के विविध तत्व आपस में एक दूसरे पर निर्भर नहीं है। इसका कारण दिया गया मानव क्रियाओं से वातावरण प्रभावी होता है। अब बताना है इनमें से कौन सा उत्तर सही दिया गया है। देखिए इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, ए गलत है। देखिए इसमें कथन गलत दिया गया है, क्यों? क्योंकि पारिस्थितिकी तंत्र के जितने भी तत्व हैं वो आपस में एक दूसरे पर निर्भर करते हैं, तो कथन पहले ही गलत हो गया। अब इसका कारण दिया गया क्योंकि मानव क्रियाओं से वातावरण प्रभावी होता है, बिल्कुल प्रभावी होता है, तो ऑप्शन डी सही हो गया, आर सत्य दिया गया है। चौबीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा द्वीप कैरिबियन सागर में अवस्थित नहीं है? ऑप्शन ए है ग्रेनाडा, ऑप्शन बी है मोंटसेराट, ऑप्शन सी है मडीरा और ऑप्शन डी है एंगुइला। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, मडीरा नहीं है, कैरिबियन सागर में अवस्थित नहीं है, बाकी सारे हैं। तो ऑप्शन इसी तरह आप देखते चलिए तो आपको कुछ फैक्ट्स तो यूं ही प्रिपेयर हो जाएंगे क्वेश्चन से। और मैं आपको बार बार बोली हूँ, जो क्वेश्चन आप देख रहे हैं डेली प्रिपेयर करते चलिए क्लास के ही साथ। आपके पास इतना वक्त नहीं होगा कि बार बार आप पिछला देखें, और इन फैक्ट के ज़रिए से ही आप आगे के क्वेश्चंस को आसानी से हल कर पाएंगे। तो आज की सीरीज़ का लास्ट क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। एक तरफ भारत के राज्य दिए गए हैं और उनसे संबंधित सबसे ऊंची चोटी पूछी गई है। देखिए तमिलनाडु, राजस्थान, नागालैंड और मध्य प्रदेश की चोटी पूछी जा रही, कौन सी है ऊंची। अब सबसे ऊंची चोटियों में धूपगढ़ दी गई है, सारामती चोटी, गुरु शिखर चोटी, दोदा बेटा चोटी। ठीक है, बताना है कौन सी इसमें सही होगी। अब इसका देखिए जो आपको ऑप्शन दिए हैं इनके अनुसार मैंने आपको बार बार बोला आप कैसे तैयार करेंगे। अगर आपको एक दो भी आती हैं तो आप उनको मैच करने की कोशिश करेंगे। जैसे कि तमिलनाडु, तमिलनाडु की सबसे ऊंची चोटी आप याद रखेंगे कौन सी हो जाएगी, दोदा बेटा, ठीक है। तो ए का फोर देखिए कहाँ पर आपको दो ऑप्शन में मिल रहा है, सी और डी में, बाकी आप ऑप्शन हटा सकते हैं, ठीक है। अब आपको राजस्थान की जो सबसे ऊंची चोटी है अरावली शिखर पर है, कौन सी है? गुरु शिखर है, मैंने कई बार आपको पढ़ाया। अब देखिए ऑप्शन बी में कहाँ पर थ्री है, आसानी से मिल गई ना, ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। इसके बाद अब आपको याद रखना है मध्य प्रदेश में धूपगढ़ चोटी, ये भी सबको याद ही होगा। बची कौन सी, अगर आपको ये नहीं भी आती थी तो भी आप कर लेंगे, नागालैंड में सारामती चोटी है। तो एक दो ऑप्शन से पूरे आप सॉल्व करने की कोशिश किया कीजिए, क्योंकि मैच द फॉलोइंग के जो क्वेश्चन है वो आप नहीं छोड़िए तो बेहतर ही होगा, क्योंकि ये क्वेश्चन आप आसानी से हल कर सकते हैं, एक दो तथ्य भी आपको पता है तो। आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आए होंगे। किसी भी क्वेश्चन में प्रॉब्लम है आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, और वीडियो देखने के बाद आप कमेंट सेक्शन जरूर चेक कर लिया कीजिए कि अगर कोई करेक्शन होता है तो कमेंट सेक्शन में आपको मिल जाएगा। ऐसे ही और क्वेश्चन के साथ मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लोगों को शेयर करते रहिए। धन्यवाद।